Hello friends, Assalam O Aleikum. आज की इस वीडियो में हम regular और irregular verb के बारे में पढ़ेंगे। Regular verb और irregular verb ये verb की एक और किस्म है या अक़साम है। Regular verb और irregular verb में बुनियादी फ़र्क क्या है? Regular verb हम यूँ डिफाइन करते हैं, a verb that its past, past means uh, second form and uh, past participle, इसको हम third form of the verb, verb की दूसरी और तीसरी किस्म, दूसरी किस्म को पास्ट फॉर्म और तीसरी किस्म को पास्ट पार्टिसिपल, सेकंड को पास्ट और थर्ड को थर्ड फॉर्म को past participle. Are made by adding e or ed is called regular verb. वो verb जिसकी सेकंड और थर्ड फॉर्म एक ख़ास तरीक़े के मुताबिक बनती है, जैसा कि ई या ईडी अगर हम इसके साथ ऐड करते हैं और इससे उसकी दूसरी या तीसरी फॉर्म बन जाता है तो फिर हम इसको regular verb कहेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ देखिए दो एग्जाम्पल्स है, एक क्लीन और दूसरा अम्यूज़। तो क्लीन का second form of verb cleaned and third form cleaned, या सेकंड फॉर्म को हम पास्ट और थर्ड को हम पास्ट पार्टिसिपल कह, कहते हैं। तो इस तो ये क्लीन्ड और, और cleaned second and third form ये ईडी के ऐड होने से ये बन गई है। क्लीन के साथ जब हम ईडी लगाते हैं तो क्लीन्ड बन जाता है, और इसी तरह ईडी थर्ड फॉर्म के साथ भी हमने क्लीन के साथ लगाकर बनाई है। इसी तरह दूसरे एग्जांपल को देखिए, amuse, A M U S E, amuse. तो अम्यूज़ की सेकंड और थर्ड फॉर्म सिर्फ डी के लगाने से बन गया है। तो अम्यूज़ और क्लीन ये अब हमारे साथ regular verb है, क्योंकि इसको हम इसलिए regular verb कहते हैं कि इसकी दूसरी और तीसरी किस्म सेकंड एंड थर्ड फॉर्म एक ख़ास कायदे के मुताबिक बन, बनती है। ई या ईडी, डी या ईडी के लगाने से ये बनते हैं। तो regular verb ये वो verb होती है जिसकी दूसरी और तीसरी किस्म एक ख़ास तरीके के मुताबिक बनती है। सो इसके बरअक्स इसके बरक्स इरेगुलर verb ये इसके उल्टा होते हैं। A verb that its past second form and past participle third form is made not by a proper way is called irregular verb. Irregular verb ये वो verb होती है जो उसकी दूसरी फॉर्म और तीसरी फॉर्म एक ख़ास कायदे के मुताबिक नहीं बनते, तो हम इसको इरेगुलर verb कहेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल दो verb है हमारे साथ, एक है ड्रिंक और दूसरा है कट। और ड्रिंक की पास्ट पार्टिसिपल ड्रैंक और थर्ड फॉर्म ड्रंक। ड्रंक और ड्रैंक ये अलग अलग कायदे के मुताबिक बने हैं, इसमें कोई कनेक्शन नहीं है, रबत नहीं है। ड्रिंक और ड्रैंक, इसी तरह ड्रंक का ड्रिंक और ड्रिंक के साथ भी कोई रबत नहीं है। सिमिलरली इसी तरह कट कट कट, कट की सेकंड और थर्ड फॉर्म भी कट कट है। तो वो verb या वो verb जिसकी सेकंड और थर्ड फॉर्म या पास्ट और पास्ट पार्टिसिपल एक ख़ास कायदे के मुताबिक नहीं बनते, तो इसको हम इरेगुलर verb कहते हैं। सो इसके साथ ही thank you for watching.